जब से अमेरिका की एयर स्ट्राइक में ईरान के मेजर जनरल कासिम सोलेमानी की मौत हुई है, तब से दुनिया भर में ये सवाल उठ रहा है कि दोनों देशों के बीच ये तनाव क्या युद्ध की ओर जाएगा। ईरान की आधिकारिक वेबसाइट के मुताबिक देश के सर्वोच्च धार्मिक नेता आयतुल्लाह अली खमेनेई ने कहा कि सुलेमानी की हत्या का कठोर बदला लिया जाए। ईरान के राष्ट्रपति हसन रूहानी ने भी कहा कि अमेरिका ने सुलेमानी की हत्या कर एक बड़ी गलती कर दी है। लेकिन ईरान की ओर से आ रहे रिएक्शन का जवाब अमेरिकी राष्ट्रपति Donald Trump ने यह कहते हुए दिया कि ईरान ने अगर अमेरिका की किसी भी संपत्ति को छुआ तो अमेरिका इसका बहुत कठोर जवाब देगा। लेकिन जानकार मानते हैं कि ईरान इस वक्त अमेरिका से ज्यादा वल्नरेबल सिचुएशन में है, क्योंकि मिडिल ईस्ट में उसकी चुनौतियां ज्यादा हैं और ईरान के अंदर भी। लेकिन ईरान की सैन्य ताकत अपने पड़ोसियों से कहीं ज्यादा है, तो ऐसे में ईरान क्या कर सकता है? ये लगभग अकल्पनीय है कि ईरान इसके जवाब में कोई आक्रामक प्रतिक्रिया नहीं देगा। लेकिन ये इतना सीधा सपाट नहीं होगा कि ईरान एक हमले का जवाब दूसरे हमले से ही दे। संभावना ये भी है कि ईरान सुलेमानी के बनाए गए और फंड किए गए गुटों से व्यापक समर्थन हासिल करने की कोशिश करे। उदाहरण के लिए ईरान बगदाद स्थित अमेरिकी दूतावास पर घेराबंदी को नया रूप दे सकता है। वो इराकी सरकार को और भी मुश्किल स्थिति में डाल सकता है। साथ ही इराक में अन्य जगहों पर प्रदर्शनों को भड़का सकता है ताकि वो इनके पीछे दूसरे हमले कर सके। अमेरिका और उसके सहयोगी अब अपने बचाव पर ध्यान दे रहे हैं। अमेरिका ने पहले ही बगदाद स्थित अपने दूतावास को सहायता भेज दी है। साथ ही जरूरत पड़ने पर वो इस क्षेत्र में अपने सैन्य बेड़ों की संख्या को भी बढ़ा सकता है। अगर ईरान बदले की बात कर रहा है तो एक अहम सवाल यह है कि ईरान की सेना कितनी ताकतवर है। ब्रिटेन के think tank International Institute for Strategic Studies के मुताबिक ईरान में लगभग पाँच लाख तेईस हजार सैनिक हैं। इसमें ईरान की सेना के साढ़े तीन लाख और इस्लामिक रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के डेढ़ लाख सैनिक शामिल हैं। इसके अलावा ईरान के पास रिवोल्यूशनरी गार्ड्स के बीस हजार नौ सैनिक भी हैं। ये समूह हॉर्मुज की खाड़ी में कई आर्म्ड पोत के जरिए संचालित होता है। हॉर्मुज की खाड़ी वही जगह है जहां पिछले साल तेल के टैंकरों पर कई हमले हुए थे। रेवोल्यूशनरी गार्ड्स एक स्वयंसेवी समूह बासिज पर भी काबू रखता है। इस समूह ने ईरान में विरोध की कई अंदरूनी आवाजों को दबाने का काम किया है। ये यूनिट अकेले ही लाखों सैनिकों को इकट्ठा कर सकती है। ईरानी सेना विदेशों में कैसे ऑपरेशन करती है? ईरान की Qurds फोर्स, जिसका नेतृत्व जनरल सुलेमानी करते थे, रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के लिए विदेशों में खुफिया ऑपरेशन करती है और ईरान के सर्वोच्च धार्मिक नेता अयातुल्लाह अली खमेनेई को रिपोर्ट करती है। माना जाता है कि इसमें कम से कम पांच हजार सैनिक हैं। क्या ईरान के पास मिसाइलें हैं? जी हाँ, ईरान के पास मिसाइलें हैं। मिसाइलें ईरान की सैन्य शक्ति का प्रमुख हिस्सा हैं। हालांकि अगर एयरफोर्स की बात करें तो ईरान इसमें कहीं ना कहीं सऊदी अरब और इसराइल से कमजोर पड़ता है। ऐसे में इस कमजोरी की भरपाई ईरान की मिसाइलें करती हैं। अमेरिकी रक्षा विभाग का यह भी कहना है कि ईरान स्पेस टेक्नोलॉजी का परीक्षण कर रहा है। कई वर्षों की पाबंदी के बावजूद ईरान अपने लिए ड्रोन विकसित करने में कामयाब रहा है। ईरान इराक में इस्लामिक स्टेट के खिलाफ लड़ाई में साल 2016 से ही अपने ड्रोन का इस्तेमाल करता आया है।
थिंक टैंक की रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान अपने सशस्त्र ड्रोन्स के साथ सीरिया के इसराइली एयर स्पेस में भी जा चुका है। क्या ईरान के पास साइबर शक्ति भी है? साल 2010 में ईरान के परमाणु संयंत्रों पर साइबर हमला हुआ था, जिसके बाद इसने साइबर क्षमता में बड़े सुधार किए। माना जाता है कि अब रिवोल्यूशनरी गार्ड के पास अपना अलग साइबर कमांड है, जो कमर्शियल और सैन्य जासूसी जैसे मामलों पर काम करता है। 2019 में अमेरिकी सेना की एक रिपोर्ट में कहा गया था कि ईरान ने साइबर जासूसी के लिए एयर स्पेस, प्राकृतिक संसाधन, टेलीकम्युनिकेशन कंपनियों और डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर्स को निशाना बनाया था। 2019 में ही माइक्रोसॉफ्ट ने कहा था कि ईरान और ईरानी सरकार से ताल्लुक रखने वाले एक हैकर समूह ने अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव प्रचार अभियान और अमरीकी अधिकारियों के अकाउंट में सेंध लगाने की कोशिश की थी।